तो सुने, सबसे पहले नाम है इसका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 9 रेवेन्यू रिकॉग्निशन। क्या ये मैंडेटरी स्टैंडर्ड है? The answer is yes. ये सब पर अप्लाई होता है। रेवेन्यू रिकॉग्निशन किस बारे में बात करता है, ये स्टैंडर्ड किस बारे में बात करता है? ये बात करता है on timing and conditions of revenue recognition. ये हमें बताता है किन शर्तों पर रेवेन्यू बुक करना चाहिए और कब बुक करना चाहिए। <clears throat> हम जब इस स्टैंडर्ड की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले आ जाता है इसका स्कोप। स्कोप में क्या आता है कि क्या-क्या <clears throat> इसमें नॉट कवर्ड है और क्या-क्या इसमें कवर्ड है। तो मुझे फटाफट से याद से बताना जरा इसके अंदर। नॉट एप्लीकेबल, हमारा ये accounting standard not applicable to following business. कौन-कौन से बिजनेस पर अप्लाई नहीं करता है, मैं भूल गया हूं। <clears throat> कौन-कौन से बिजनेस पर अप्लाई नहीं करता है? नंबर 1, इंश्योरेंस बिजनेस, यानी इंश्योरेंस के बिजनेस पर अप्लाई नहीं करेगा। Very good. Hire purchase, <clears throat> hire purchase and lease, इस पर भी अप्लाई नहीं करेगा। और किस पर अप्लाई नहीं करेगा? गवर्नमेंट ग्रांट्स, <clears throat> चंदे पर जो आपको चंदा मिलता है वो भी कोई और स्टैंडर्ड डील करेगा। और किस पर एक और रह गया, वो कौन है? <clears throat> कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट्स, इस पर भी ये स्टैंडर्ड अप्लाई नहीं करेगा। मतलब इन बातों पर हमारा स्टैंडर्ड की बात ना करें। ये कुछ ट्रांजैक्शंस पर भी अप्लाई नहीं होता, not applicable to following transactions, यानी इन ट्रांजैक्शंस पर भी ये अप्लाई नहीं होगा। जैसे कि नॉन करंट एसेट्स, जिनमें क्या-क्या चीजें आ गई, <clears throat> सारे आ गए, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट आ गए, इनटेंजिबल एसेट्स आ गए, deferred tax, deferred tax assets आ गए, इन्वेस्टमेंट्स आ गई। मुझे ये बताओ इनके संबंध में दो चीजें, <clears throat> क्या भाई इनसे होने वाला कोई गेन और लॉस Gain on sale, loss on sale, क्या वो इसमें कवर होगा? <clears throat> भाई इस पे कोई प्रॉफिट हो रहा है आपको, तो क्या हम AS 9 की बात करेंगे? The answer is no. हमने इसकी कर दी रीवैल्यूएशन, <clears throat> तो क्या वो रीवैल्यूएशन हमारे पास इस स्टैंडर्ड में कवर होगी? The answer is no. फिर मैं आपसे पूछ रहा हूं, वैसे ही पूछ रहा हूं, अ, करंट एसेट्स में स्टॉक पर गेन ऑन सेल, क्या इस पर स्टैंडर्ड अप्लाई होगा? फटाफट से बताओ। करंट एसेट्स पर गेन ऑन सेल पर अप्लाई होगा? तान्या ने कहा नहीं। वेरी गुड नालायक। मजे की बात है, स्टॉक बोलते ही क्या बन गया? फटाफट से बताओ। स्टॉक बोलते ही क्या बन गया? ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस। और ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में अगर आप अपने पास कोई सेल करते हैं तो क्या वो हमारे पास इस स्टैंडर्ड में कवर होगी? The answer is yes, AS 9 applies. Oh my God, Saumya कह रहे हैं कल आपने नहीं बताया, कल यही तो बताते रहे कि रेवेन्यू में जो आपकी धंधे की आइटम्स हैं उन पर AS 9 अप्लाई होगा। मैंने अब यहां पर ना ऊपर हेडिंग में ये गलत लिख दिया है, कोई दिक्कत तो नहीं? हेडिंग में लिखा है नॉट एप्लीकेबल और यहां लिख दिया applicable, just for the sake of you know, मैंने आपके साथ होली मनाई है और कुछ नहीं है। अच्छा, करंट एसेट की भी रीवैल्यूएशन अगर होती है तो वो कौन सा स्टैंडर्ड डील करता है, मुझे फटाफट से बताओ। वो कौन सा स्टैंडर्ड डील करता है? वो AS 2 डील करता है, हमारे पास कवर नहीं होता है। मुझे ये बताओ, इसके अलावा नॉन करंट और करंट लायबिलिटीज से भी तो हमें गेन हो सकता है, <clears throat> तो मुझे बताइए क्या AS 9 अप्लाई होता है? नो। क्या इसकी रीवैल्यूएशन पर AS 9 अप्लाई होता है? The answer is no. तो यानी AS 9 यहां पर भी नहीं, AS 9 यहां पर भी नहीं, AS 9 यहां पर यस, और <clears throat> यहां पर भी नहीं क्योंकि यहां AS 2 आ गया है। अच्छा, फॉरेन करेंसी मुझे फटाफट से बताओ, <clears throat> फॉरेन करेंसी पे यदि आपका गेन हो गया है तो मुझे फटाफट से <clears throat> बताओ, गेन और लॉस, <clears throat> तो क्या AS 9 अप्लाई होगा? नहीं। क्या इसके अंदर कोई रीवैल्यूएशन हो जाए, फॉरेन करेंसी की वैल्यू बढ़ गई घट गई, तो क्या AS 9 अप्लाई होगा? The answer is no. <clears throat> सरल भाषा में मुझे बताओ, ये स्टैंडर्ड अल्टीमेटली अप्लाई किस पे करेगा? अप्लाइज टू, ये अप्लाई करेगा ऑन रेवेन्यू अराइजिंग फ्रॉम, <clears throat> बताना कहां से, रेवेन्यू अराइजिंग फ्रॉम, <clears throat> फटाफट से बताओ, <clears throat> सेल ऑफ गुड्स <clears throat> sale of goods, rendering of services या interest, dividend, royalty in ordinary course of business. In ordinary course of business. Revenue का क्या मतलब होता है? रेवेन्यू का मतलब होता है, मैं भूल गया, ग्रॉस करके था, <clears throat> gross करके था। रेवेन्यू का मतलब क्या है? Very good Aman, Saumya, gross inflow. किसका ग्रॉस इनफ्लो ऑफ <clears throat> क्या आना चाहिए? Cash and receivables. अगर मान लो ये वर्ड्स याद रहे तो ये क्या कीवर्ड्स ही तो हो गए, फटाफट से बोलो ना, यही तो कीवर्ड्स हो गए। इसी से तुम्हारा कभी भी किसी कोई भी आंसर लिख दोगे तुम, तुम्हें जो कुछ चक्कर में पड़ना ही नहीं है। <clears throat> अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि जब मैंने इसकी चर्चा स्टार्ट करी तो मैंने इसके अंदर कहा कि हम अपनी चर्चा को कितने भाग में करेंगे, फटाफट से बताओ। हम अपनी चर्चा को कितने भाग में बांट दिया था? तीन भागों में बांट दिया था। पहले मैंने क्या कहा, हम किसके बारे में बात करेंगे, फटाफट से बताओ। पहले किसके बारे में बात करेंगे? सेल ऑफ गुड्स के बारे में बात करेंगे। तो मुझे फटाफट से बताओ, सेल ऑफ गुड्स के अंदर रेवेन्यू की कंडीशंस कौन-कौन सी हैं? <clears throat> दो कंडीशन पूरी होनी चाहिए तभी रेवेन्यू रिकॉग्नाइज हो सकता है। वो दो कंडीशन में पहली कंडीशन कौन सी थी? <clears throat> No uncertainty regarding consideration and its collection, ultimate collection. अच्छा, नो अनसर्टेनिटी मतलब सर्टेनिटी होनी चाहिए। प्लीज से ट्रू और फॉल्स, फटाफट से बताओ। <clears throat> It means certainty होनी चाहिए। हाँ, <clears throat> answer is yes. अच्छा, क्या it means <clears throat> no certainty but no uncertainty? क्या ऐसा हो तो क्या होगा? <clears throat> Certainty भी नहीं है और अनसर्टेनिटी भी नहीं है, पक्का भी नहीं है और कच्चा भी नहीं है। <clears throat> क्या रेवेन्यू रिकॉर्ड होगा? The answer is yes. <clears throat> इसका मतलब हमारे पास क्या नो अनसर्टेनिटी में मैं कहूँ तो हम कहते हैं शक नहीं होना चाहिए, पक्का होना चाहिए, ये नहीं बोल रहा। क्या आप फील कर रहे हैं कि नहीं? मैं ये बोल रहा हूँ शक नहीं होना चाहिए, पक्का होना चाहिए वाली बात नहीं बोल रहा, ओके। अब पता नहीं आपको वो चीज दिखाई पड़ती है मेरी शब्दों में कि नहीं दिखाई पड़ती है, कि शक नहीं होना चाहिए डज not mean कि पक्का होना चाहिए, ओके। <clears throat> फिर मुझे बताओ दूसरी कंडीशन कौन सी थी? <clears throat> Second condition, goods have been transferred to buyer. हमने गुड्स किसको ट्रांसफर कर दिए हैं? बायर को कर दिए हैं। इसी का दूसरा मतलब क्या है? That is sale has been, फटाफट से बताओ क्या, sale has been agreed, sale has been agreed. लेकिन इसको भी समझना होता है, तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है that is risk and reward of such assets have been transferred, यानी उस एसेट से होने वाले कोई भी खतरे और उसके रिवॉर्ड हमने ट्रांसफर कर दिए हैं। <clears throat> हम ये कैसे कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं? क्या हम बाय डिलीवरी भी कर सकते हैं? फटाफट से बताओ। हमने डिलीवरी कर दी, क्या उसके साथ भी कर सकते हैं? The answer is yes. <clears throat> कई बार डिलीवरी के बावजूद रिस्क ट्रांसफर नहीं होते। Do you know this point? Delivery भी कर दी और हमने कहा भाई रख लो, कोई बात नहीं, ना पसंद आए वापस कर देना। मुझे फटाफट से बताओ, मैंने रिस्क एंड रिवॉर्ड दिया आपको? मैंने कहा बेटा रख लो, कोई बात नहीं, नहीं आपने कहा नहीं चाहिए, मैंने कहा नहीं नहीं रख लो, कोई ना समझे वापस कर देना। इसका मतलब क्या मैंने आपको रिस्क एंड रिवॉर्ड दिए? नहीं दिए, क्योंकि आपको समझ नहीं आएगा, क्या कर देंगे, वापस कर देंगे। इसका मतलब डिलीवरी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। You are understanding? Important क्या है? रिस्क एंड रिवॉर्ड दिए कि नहीं दिए। फिर भी आम तौर पे मुझे फटाफट से बताओ, आम तौर पे क्या इस पे रिस्क ट्रांसफर हो जाते हैं? कुछ भी ना लिखा हो, मैंने माल आपको दे दिया, क्या मान लोगे ट्रांसफर हो गए? क्या बाय नॉन डिलीवरी भी ये ट्रांसफर हो सकते हैं? मैंने आपको डिलीवरी की ही नहीं, क्या तब भी ये ट्रांसफर हो सकते हैं? The answer is yes, तब भी ये ट्रांसफर हो सकते हैं। इसका मतलब ये सिचुएशन आपको स्टडी करनी पड़ती है कि हमारे पास risk and reward, important point वही है कि आपके ट्रांसफर हुए कि नहीं हुए। मुझे ये बताओ, मैंने आपको इसमें कई इंस्टेंसेस दिए थे। <clears throat> मैंने आपसे कहा कि मैं आपको बिल पे लिखकर दे रहा हूँ एक्स फैक्ट्री, तो मुझे ये बताओ हमारी सेल कब बन जाएगी, फटाफट से बताओ। मैंने कहा हमने माल एक्स फैक्ट्री आपको दिया है, तो आपको तो मिला भी नहीं है, क्या आपको डिलीवरी हो गई? फटाफट से बताओ, क्या आपको डिलीवरी हो गई? नहीं हुई। मेरी फैक्ट्री से माल निकल गया, क्या मेरी सेल हो गई कि नहीं हुई? <clears throat> मेरी सेल हो गई। वैसे मैं बता रहा हूँ, एक मिनट के लिए वीडियो मैं रोक नहीं रहा, वैसे ही बोल रहा हूँ। <coughs> हीरो होंडा ने कोई चार पांच साल पहले अपनी सेल बढ़ानी थी। चार पांच साल पहले की बात कर रहा हूं, गुड़गांव के अंदर उनका वो है, फैक्ट्री है, तो उन्होंने सेल बढ़ानी थी। तो उन्होंने क्या किया, बड़ा मजेदार किस्सा है। उन्होंने क्या किया, अपने जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, आपको पता चल गया ना डिस्ट्रीब्यूटर कौन होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर कौन होते हैं, जिनको वो माल बेचते हैं और फिर डिस्ट्रीब्यूटर आगे किसको माल देते हैं। वो जो हीरो होंडा की बाइक है, <clears throat> तब उसके साथ उस वक्त हीरो और होंडा दोनों कंबाइंड थे, ठीक है, आजकल हीरो और होंडा अलग हो गए हैं। तो जब वो बाइक देते हैं तो अल्टीमेटली फिर आप अल्टीमेटली जाके डिस्ट्रीब्यूटर से लेते हो, आप फैक्ट्री से थोड़ा ना लेते हो। <coughs> उनको अपनी सेल बढ़ानी थी, उन्होंने अपने डिस्ट्रीब्यूटर को फोन किया, उन्होंने कहा भैया माल खरीदो, हमने अपना टारगेट पूरा करना है। डिस्ट्रीब्यूटर ने कहा मैं नहीं खरीद सकता, अभी मेरे पास जगह नहीं है रखने की। तो जानते हो क्या किया उन्होंने, सेल कर दी एक्स फैक्ट्री, ठीक है, सेल कहां कर दी, एक्स फैक्ट्री। और उन्होंने सारे के सारे जो बाइक थे वो खेतों में लाके फैक्ट्री से बाहर खड़े कर दिए, गुड़गांव के अंदर खेतों से लाकर बाहर खड़े कर दिए, गार्ड बिठा दिए उन्होंने। क्या उनकी सेल हो गई कि नहीं हो गई, फटाफट से बताओ। वो तो मीडिया वाले पहुंच गए, उन्होंने कहा ये सारे बाइक जो हैं खेतों में क्यों खड़े हुए हैं और गार्ड बैठे हैं। अब गार्ड कह रहा अंदर जगह नहीं है। अब खबर बाहर आई जाती है कि अंदर फैक्ट्री में तो कोई सामान नहीं है, ये सारे बाहर रखे हुए हैं। फिर कुछ दिनों बाद वो ट्रकों में लोड हो होकर जाना शुरू हो गए। ओके, तो कंपनी ने बिना डिलीवरी के सेल बुक कर दी। बताओ क्यों? क्योंकि उसने क्या कर दिया, एक्स फैक्ट्री सेल की। ओके, एक्स फैक्ट्री में सेल कब होती है? When goods are out of factory. जब वो फैक्ट्री से माल बाहर जाता है तो सेल हो जाती है। अच्छा, एक्स शोरूम फटाफट से बताओ इसका क्या मतलब है? सेल कब होगी? Goods are out of showroom. Showroom से माल बाहर गया, <clears throat> सेल हो गई। ओके, <clears throat> हमने सेल की है एफओबी। अच्छा, ये आपने कभी देखा बिल के अंदर नीचे लिखा होता है? <clears throat> शिवा, आपने बिल के अंदर नीचे लिखा होता है <clears throat> ई एंड ओ ई, भाई एरर्स एंड ओमिशंस अगर हो जाए तो माफ कर देना, वहीं लिखा होता है ex showroom, ex factory, FOB. आपने कभी एफओबी आमतौर पे नहीं देखा, लेकिन जब आप धंधों में जाओगे तो एफओबी दिखाई देगा। ओके, एफओबी आप लोगों ने आमतौर पे नहीं देखा है। ओके, तो सेल एफओबी का क्या मतलब होता है? एफओबी की फुल फॉर्म है फ्री ऑन बोर्ड। तो हमने कल आपको बताया था सेल कब होगी, when goods are given to Given for boarding. Boarding का मतलब क्या हो गया? कोरियर कंपनी या जहाज कंपनी या शिपिंग कंपनी, इन सबको हम माल दे देते हैं। ओके, <clears throat> अच्छा, फिर कई बार हम जो सेल करते हैं वो कौन सी सेल करते हैं? हम कहते हैं सेल सी आई एफ। वैसे आप भी बताओ ना, <clears throat> क्या आपने भी कभी ऐसा हुआ है कि टेलीविजन खरीदा हो और आपने कहा भैया टेलीविजन घर पहुंचाओगे कि नहीं पहुंचाओगे? तो उसने कहा हाँ हाँ पहुँचा देंगे। तो सेल कौन सी हो रही है? In that case free home delivery वाली हो रही है। ओके, तो आप आमतौर पे बहस करते हो उससे। मुझे सीआईएफ की बात बताओ, सीआईएफ का मतलब क्या होता है? सीआईएफ का मतलब है कॉस्ट इंश्योरेंस एंड फ्रेट। इसमें हम गुड्स कहाँ तक पहुंचाते हैं? When goods reach an agreed point of entry, एक पॉइंट तय हो जाता है, उस पॉइंट तक हमें माल पहुंचाना होता है हमारा, और जैसे ही वहाँ पहुँच गया हमारा काम खत्म। अच्छा, फिर एक और भी होती है, <clears throat> वो होती है sale free home delivery. Free home delivery, इसमें सेल कब होती है? फटाफट से बताओ, इसमें सेल कब होती है? When goods reach home. वैसे ये होम बोल रहा हूँ, कोई जरूरी वर्ड नहीं है home, home is the location of the buyer. <clears throat> Okay, तो हमने कहा हमारे पास ऐसा होता है। तो क्या आपको समझ में आई कि इसके रिस्क एंड रिवॉर्ड जो होते हैं वो हमें कब खत्म हो रहे हैं? वो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर मैंने सेल ऑफ गुड्स में ही आपके साथ कुछ स्पेशल पॉइंट्स डिस्कस करने शुरू कर दिए थे। मुझे बताओ, मैंने सबसे पहला स्पेशल पॉइंट जो आपके साथ डिस्कस किया था, मैंने कहा आपको देखना पड़ेगा कि प्रिंसिपल की सेल कब होती है। बताइए जरा फटाफट से, प्रिंसिपल की सेल कब होती है? प्रिंसिपल मतलब इसको एक बच्चे ने कंसाइनमेंट बोल दिया। <clears throat> कंसाइनमेंट वर्ड नहीं बोलूँगा मैं, क्या बोलूँगा? Who is person in principal in consignment? Consignment में प्रिंसिपल कौन होता है? <clears throat> कंसाइनर। <clears throat> तो फटाफट से बताओ कंसाइनर की सेल कब होती है? कंसाइनर की सेल होती है when goods are sold by agent, या दूसरा नाम क्या हो सकता है एजेंट का? <clears throat> दूसरा नाम क्या होता है एजेंट का? कंसाइनी। अच्छा ये बताओ, when I से सोल्ड, सोल्ड का क्या मतलब है? <clears throat> सोल्ड का क्या मतलब है? <clears throat> सोल्ड का मतलब है टू कंडीशंस सेटिस्फाइड। जो ऊपर लिखी थी ना, ये दो कंडीशंस, ये दो कंडीशन क्या हो जानी चाहिए? सेटिस्फाई होनी चाहिए। अच्छा, हमें ये कैसे पता चलता है कि भाई हमारा रिलेशनशिप जो है <clears throat> रिलेशनशिप प्रिंसिपल एजेंट का है या कंसाइनर कंसाइनी का है? मुझे फटाफट से बताओ कि हमको कैसे पता चलेगा कि हमारा रिलेशनशिप जो है वो प्रिंसिपल और कंसाइनर का है। तो हमारे पास इसके अंदर दो चीजें देखी जाती हैं। नंबर वन, पहली चीज क्या देखते हैं? नंबर वन में क्या देखेंगे? गुड्स आर सप्लाइड बाय, फटाफट से बताओ माल कौन बेचता है? माल कौन बेचता है? एजेंट। पर सप्लाई कौन करता है? जोमैटो में अगर मैं पूछूँ तो माल कौन बेचता है? फटाफट से बताओ, जोमैटो में माल कौन बेचता है? जोमैटो बेचता है। और सप्लाई कौन करता है? फटाफट से बताओ, सप्लाई कौन करता है? रेस्टोरेंट वाला करता है। ठीक है, goods are supplied by principal या ओनर, एजेंट नहीं करता है। नंबर दो, एंड। एंड का मतलब क्या दोनों कंडीशन पूरी होनी चाहिए? हाँ। प्राइस इज फिक्स्ड बाय, फटाफट से बताओ प्राइस कौन फिक्स करता है? भाई उस आइटम का प्राइस क्या होना चाहिए, उस पर डिस्काउंट होना चाहिए कि नहीं, is fixed by again principal. <clears throat> अच्छा, अगर इन दोनों में से कोई भी कंडीशन पूरी नहीं हुई तो क्या वो प्रिंसिपल एजेंट है? फटाफट से बताओ, अगर इन दोनों में से कोई भी कंडीशन पूरी नहीं हुई तो क्या वो प्रिंसिपल एजेंट है? The answer is no. आमतौर पे ऐसे केसेस में हम क्या बोलते हैं, <clears throat> वो कौन होते हैं? डिस्ट्रीब्यूटर्स। वो कौन होते हैं? डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं। वैसे डिस्ट्रीब्यूटर भी कितने तरह के होते हैं बताओ? डिस्ट्रीब्यूटर भी कितने तरह के होते हैं? क्या आपने देखा है वर्ड लिखा होता है रिटेलर या होलसेलर? क्या आपने देखा है? भाई रिटेलर है, डिस्ट्रीब्यूटर जो है रिटेलर है, ये डिस्ट्रीब्यूटर जो है होलसेलर है। मुझे बताओ, आप लोगों ने मेरे ख्याल से <clears throat> सैमसंग के फोन, एप्पल के फोन देखे होंगे, तो एप्पल के फोन क्या एप्पल की दुकान से ही खरीदते हो कि वहाँ के रिटेलर से खरीदते हो? फटाफट से बताओ, वहाँ आप किसके पास जाते हो? वहाँ आप रिटेलर के पास जाते हो। ओके, अच्छा, आप होलसेलर से कभी आपके दर्शन क्यों नहीं हुए? फटाफट से बताओ, आपके दर्शन क्यों नहीं हुए होलसेलर के साथ? क्योंकि अभी आप कौन हो? अभी तुम छोटे बच्चे हो, दांत तुम्हारे कच्चे हैं, अभी तुम रिटेलर के पास ही जाते हो क्योंकि तुम व्यापार नहीं कर रहे हो। ओके, अभी तुम्हारी मूछों के बाल पूरे मजबूत नहीं हुए। तो डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं। एक बच्चे ने लिखा था कि सर डीलर कौन होते हैं, तो डीलर बेसिकली कोई भी हो सकते हैं, इसलिए मैं उस बारे में बात नहीं करूँगा। इवन वर्ड डिस्ट्रीब्यूटर में भी हो सकता है वो एजेंट हो, आमतौर पे नहीं होते। <clears throat> गौतम कह रहा है मेरे पापा होलसेलर हैं, वेरी गुड।
पर मैं आपको बताता हूं, आपके पापा होलसेलर हैं, उनसे ये कहना कि तुम्हें रिटेल में थोड़ी बुद्धि दे दे, ओके? तुम उनसे ज्यादा नहीं मांगना, सिर्फ रिटेल में थोड़ी सी बुद्धि मांगना, कहना पापा थोड़ी सी बुद्धि दे दो, ओके? गौतम आज तुमने करना है। <clears throat> हाँ, वरुण कह रहा है अगर मैं एप्पल के स्टोर से ले लूं तो, तो एप्पल का स्टोर तो ओनर ही हो गया ना, फिर तो आपने ओनर से ही माल ले लिया, ओनर से माल ले लिया तो दिक्कत ही नहीं है। <clears throat> अगर ओनर एप्पल ही आपको सामान बेच रहा है तो ये दो कंडीशन करेगा, ठीक है। अगर आप एप्पल का फोन ले रहे हैं तो हो सकता है वो एजेंट हो, हो सकता है वो डिस्ट्रीब्यूटर हो, डिपेंड करता है। <clears throat> मुझे फटाफट से बताओ, डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर सेल कब होगी? Sale when two condition satisfied. कौन सी वाली दो कंडीशन? <clears throat> ये वाली दो कंडीशन जब सेटिस्फाई हो जाती है, हम कहते हैं तब हमारे पास उसकी सेल रिकॉग्नाइज हो सकती है। मैंने इसके अलावा भी आपके साथ कुछ और बातें करनी है, पर वो आज नई बातें करनी है। इन द मीन टाइम हमने कुछ और भी छोटे-छोटे बातें आपके साथ करी थी कि हमें अपने पास ट्रेड डिस्काउंट का क्या करना चाहिए। फटाफट से बताओ, trade discount is deducted in sale, <clears throat> हमने कहा वो सेल में घट जाता है। Cash discount is not deducted in sale. <clears throat> क्या आपको याद आया? ये हमने कल ये भी चर्चा करी थी। फिर हमने आपसे कहा था एजेंट के केस में उसका रेवेन्यू क्या बुक करोगे, एजेंट के केस में उसका रेवेन्यू क्या होता है? हमने कहा उसका रेवेन्यू कमीशन होता है, ओके। फिर हमने आपसे बोला जो मोदी जी को आप जीएसटी देते हैं, क्या ये रेवेन्यू होता है कि नहीं होता है? जो मोदी जी को आप रेवेन्यू, मोदी जी को जो टैक्स दे रहे हैं वो यहां नहीं आता है, it is not revenue. ये जनरल बातें मैंने आपके साथ करी थी। जनरल बातों में ही मैंने आपके साथ एक और भी जनरल बात करी थी। ये जो no uncertainty regarding consideration and collection है, क्या लेटर ऑन अगर ये सर्टेनिटी में तब्दील हो जाए या नो अनसर्टेनिटी हट जाए, यानी <clears throat> इफ शक हट जाए, तो मुझे बताओ, पहले शक था, तुमने सेल बुक करी है, फटाफट से बताओ, शक हट जाए मतलब शुरुआत में शक था, तुमने सेल बुक करी है, नहीं बुक करी है, अब शक हट गया है तो क्या करेंगे? <clears throat> Record sale. अच्छा, इफ शक आ जाए, ओ मुझे ये बताओ, शक आ जाए मतलब शुरुआत में शक नहीं था तभी तो अब आ रहा है, पर ये बताओ अगर शुरुआत में शक नहीं था तो सेल की एंट्री हो गए, हो गई होगी कि नहीं होगी? सेल की एंट्री हो गई होगी कि नहीं हो गई होगी? हो गई होगी। तो आज जब शक आ जाएगा तो क्या सेल को रिवर्स कर सकते हो? क्या आप सेल को हटा सकते हो? The answer is no. तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना पड़ेगा? ऐसी स्थिति में आपको प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स बनानी पड़ेगी। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट किस स्थिति में बनती है? अगर ईयर एंड के लास्ट में अभी शक चल रहा है। आहा हा, बोलो क्या बड़े मजे की बात है। शक जो है कब तक चलना चाहिए? जो शक आ गया है वो शक कब तक चलना चाहिए? ईयर एंड तक चलना चाहिए। <clears throat> क्या लिखूं? शक अभी भी है। अच्छा, इसे बना देंगे बैड डेट्स, इसे बना देंगे बैड डेट्स। बताओ कब बना देंगे बैड डेट? नेहा ने कहा अगर शक हकीकत में बदल गया है। वेरी गुड, इसका मतलब अगर शक क्या हो गया है? सच हो गया है। अगर शक सच हो गया है, ओहो हो, मेरे को तो लगता है मेरे को हिंदी फिल्म में जाना चाहिए, इतने बढ़िया बढ़िया डायलॉग आ रहे हैं। अगर शक अब बन गया है हकीकत, फिल्म बना सकता हूं मैं। <clears throat> शक बना हकीकत, फटाफट से बताओ, शक बना हकीकत तो क्या होगा? फिर बैड डेट हो जाएगा। <clears throat> अच्छा, एक बच्चे ने कहा बैड डेट क्या ईयर एंड में आएगा? नहीं, बैड डेट कभी भी आ सकता है। ईयर एंड से पहले ही शक बना हकीकत, फटाफट से बताओ। <clears throat> सारे बच्चे बताएंगे, अभी ईयर एंड हुआ ही नहीं, शक बना हकीकत तो क्या हो जाएगा? Bad debt. लेकिन शक नहीं बना हकीकत और ईयर एंड आ गया, अब क्या होगा? <clears throat> शक नहीं बना हकीकत और शक ही रहा तो क्या हो जाएगा? प्रोविजन। वैसे एक बात पूछ रहा हूं, कल डिस्कस नहीं पूछ रहा हूं, सेल के समय शक नहीं था, फिर हमारे मन में शक आ गया, फिर हमारे मन से शक हट गया और ईयर एंड आ गया, क्या इफेक्ट होगा? सेल के समय शक नहीं था, फिर हमें मन में शक आ गया पर ईयर एंड नहीं था, फिर वो मन से शक हट गया, क्या इफेक्ट होगा? कुछ भी नहीं। ना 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 ना, फिर कुछ नहीं होगा। अच्छा, मैं आपसे पूछ रहा हूं, <clears throat> सेल के समय शक नहीं था, सेल होगी कि नहीं होगी? पर अंगूठा लगाओ, फटाफट से बताओ। सेल के समय शक नहीं था, सेल होगी कि नहीं होगी? सेल होगी। शक आया और ईयर एंड तक रहा, क्या होगा? फटाफट से बताओ। शक आया और ईयर एंड तक रहा, क्या होगा? प्रोविजन बनेगी। और अगले साल वो शक हट गया। ओ माय गॉड, अगले साल बच्चा कह रहा, देव कह रहा बैड डेट हो गए। अगले साल मैंने ये थोड़ा ना कहा शक हकीकत हकीकत हो गई, मैंने कहा अगले साल वो शक हट गया तो प्रोविजन हट गई। और जो देव ने कहा था अगर अगले साल शक हकीकत बन जाएगा तो अगले साल क्या बुक करूँगा मैं, अगले साल प्रोविजन बुक करूँगा, ओ सॉरी बैड डेट बुक करूँगा। तो क्या आपको याद है हमने ये सब बातें करी थी? हाँ, <clears throat> आज हमने इसके भी आगे कुछ बातें करनी है। अगर आप तैयार हैं तो मैं इसका प्रिंट आउट ले लूँ, ये हमने पिछली क्लास में किया था। <clears throat> तो सेल ऑफ गुड्स के अंदर <clears throat> डिस्ट्रीब्यूटर के बाद हमने और ये पॉइंट्स पढ़े। ये पॉइंट्स क्या थे कि अगर गुड्स बेच दिए जाते हैं ऑन अप्रूवल बेसिस तो हम सेल कब बुक करेंगे? हम सेल तभी बुक करेंगे जब उसका अप्रूवल पीरियड समाप्त हो जाए या कस्टमर की अप्रूवल आ जाए। जब तक कस्टमर की अप्रूवल नहीं आती या पीरियड अभी अप्रूवल का बचा हुआ है तब तक आप उसे क्या दिखाते हो? Stock with customers. एक और समस्या आती है, goods are to be delivered to buyer but they are not delivered to buyer due to buyer's request. ध्यान देना, वर्ड इंपॉर्टेंट क्या है? Buyers request. अगर बायर रिक्वेस्ट पर आप माल नहीं देते हो तो आप मानते हुए, क्या मानते हुए कि रिस्क एंड रिवॉर्ड ट्रांसफर्ड है, ये अजम्पशन दिमाग में जमा दो कि हमेशा ये मानना है कि बायर की रिक्वेस्ट आई है, हमने रिस्क दे रखा है उसको। तो ऐसी स्थिति में हम क्या कर देंगे, हम सेल को बुक कर देंगे। अगर कोई सेल्स रिटर्न की बात करें, सेल्स रिटर्न हो गई है तो सेल रिटर्न की वही एंट्री होगी जो इलेवेंथ क्लास में करते थे। लेकिन सेल रिटर्न नहीं हुई और आपको लगती है सेल्स रिटर्न हो जाएगी, तो क्या ईयर एंड पर आप उसकी प्रोविजन बनाएँगे? द आंसर इज यस। हम इसका भी क्वेश्चन करेंगे, हम उसकी प्रोविजन बनाएँगे कि हमको लगता है रिटर्न हो सकती है, विल मेक प्रोविजन। तो I will do one question later on, एक क्वेश्चन आएगा वहाँ डिस्कस करेंगे। इंस्टॉलमेंट सेल, ये हायर परचेज का नहीं है। इंस्टॉलमेंट सेल में क्या होता है, हम उससे पैसे कैसे लेते हैं, किस्तों में पैसे लेते हैं। ध्यान रखना, किस्तों में सामान नहीं देते, किस्तों में क्या लेते हैं, पैसे लेते हैं। और माल कब देते हैं, माल देते हैं जब सारी किस्तें हो जाएँगी उसके बाद। तो सेल कब होगा? <clears throat> जब सारी किस्तें पूरी हो जाएँगी तो सेल बुक की जाएगी, वो भी तब हम जब माल डिलीवर करेंगे उस वक्त। तो हमारे पास ये सेल ऑफ गुड्स के पॉइंट्स थे। हमारे पास अभी भी सर्विसेज के और इंटरेस्ट डिविडेंड रॉयल्टी के पॉइंट बचे हुए हैं, वो थोड़े थोड़े से पॉइंट हैं, एक दो जगह पर थोड़े से इश्यूज हैं उसके अंदर, तो बट एनीवे हमारा स्टैंडर्ड काफी हद तक समाप्त हो गया है। फिर भी ये आज पूरा नहीं होगा। एक बच्चा पूछ रहा था, उसका जवाब दिया मैंने, ठीक है।